नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Rajasthan Gk के 1000 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर 16 के बारे में। 15 पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना अगर अभी तक नहीं देखे हो तो, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें अपन ने 490 तक के क्वेश्चन देख लिए थे। तो आज की इस वीडियो में अपन आगे के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, तो यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो चलिए तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार सौ इक्यानवे है, वह कौन से लोक देवता हैं जिनकी आराधना इसलिए की जाती है क्योंकि उन्होंने गुर्जरों की गायों को छुड़ा मेवों से छुड़वाने हेतु जीवन की आहुति दी। ऑप्शन ए रखा पाबू जी, तेजा जी, गोगा जी या मल्लीनाथ। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से, फटाफट से इसका राइट आंसर बताना है। तो दोस्तों उन लोक देवता का नाम है तेजा जी। करेक्ट आंसर होगा option number B. Correct answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा जैसलमेर के नरेश कुलदेवी के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा करते हैं। ऑप्शन ए दे रखा नागनैणची देवी, सी दे, बी दे रखा स्वांग्या देवी, सी दे रखा करणी माता, डी दे रखा अन्नपूर्णा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, जैसलमेर के नरेश कुलदेवी के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा करते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वांग्या देवी। करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान का दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म के अनुयायियों का धार्मिक स्थल है? हिंदुओं का, बौद्ध धर्म का, जैनियों का या पारसियों का। तो राजस्थान का दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म के अनुयायियों का धार्मिक स्थल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जैनियों का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है कुलदेवी बाण माता की आराधना राजस्थान में कहाँ पर होती है? जयपुर में, मेवाड़ में, बीकानेर में या हाड़ौती में। तो कुलदेवी बाण माता की आराधना राजस्थान में कहाँ पर होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से इसका राइट आंसर बताना है। और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि एक बार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर कर देना है। फटाफट से सभी ग्रुपों में शेयर कर दीजिए और सभी दोस्त एक बार वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। फटाफट लाइक करो सभी दोस्त। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मेवाड़ में। कुलदेवी बाण माता की आराधना कहाँ पर की जाती है? मेवाड़ में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा ओसिया जोधपुर में अवशेष किसके पाए गए? ऑप्शन ए दे रखा सौ के ऊपर जैन ब्राह्मण मंदिरों के, बी दे रखा बौद्ध विहारों के, सी दे रखा विष्णु मंदिर के, डी दे रखा साई महलों के। तो ओसिया राजस्थान जो कि ओसिया जोधपुर में पड़ता है, वहां किसके अवशेष मिले हैं?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ के ऊपर जैन ब्राह्मण मंदिरों के। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक लिंग मंदिर कैलाशपुरी में है, यह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? एक लिंग मंदिर जो कि कैलाशपुरी में है, यह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जोधपुर में, उदयपुर में, कोटा में या जयपुर में? तो कहाँ पर स्थित है, किस जिले में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, प्रसिद्ध आदिवासी मेला बेणेश्वर राजस्थान के किस जिले में आयोजित होता है? कोटा में, बारा में, डूंगरपुर में या भीलवाड़ा में? तो प्रसिद्ध आदिवासी मेला बेणेश्वर राजस्थान के किस जिले में आयोजित होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डूंगरपुर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, डूंगरपुर में बेणेश्वर मेला लगता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, धर्म का सर्वमान्य अर्थ क्या है? धर्म होता है उसका सर्वमान्य अर्थ क्या होता है? ऑप्शन इधर का है जो धारण किया जाए, बी इधर का जो हमें दूसरों से श्रेष्ठ सिद्ध करे, सी इधर का जो पापों से मुक्ति प्रदान करे, डी इधर का इनमें से कोई नहीं। तो धर्म का सर्वमान्य अर्थ क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जो धारण किया जाए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में धार्मिकता की प्रवृत्ति अपेक्षाकृत अधिक रही है, इसका मुख्य कारण क्या है? आपको कारण बताना है कि धार्मिकता की प्रवृत्ति अपेक्षाकृत अधिक क्यों है। ऑप्शन ए दे रखा मंदिरों का अधिक होना, बी दे रखा राज्य की संस्कृति में ही धर्म ही धर्म का पुट होना, सी दे रखा लोगों का अंधविश्वासी होना, डी दे रखा लोगों का शिक्षित होना। तो राजस्थान में धार्मिकता की प्रवृत्ति अपेक्षाकृत अधिक रही है, इसका मुख्य कारण क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य की संस्कृति में ही धर्म का पुट होना। करेक्ट आंसर होगा option number B. Correct answer क्या हो जाएगा? Option B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 500 है, राजस्थान में किस धर्म को मानने वाले लोग सबसे अधिक संख्या में हैं? मुसलमान, हिंदू धर्म, जैन धर्म या उपरोक्त सभी के? तो राजस्थान में सबसे अधिक किस धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा हिंदू धर्म को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, हिंदू धर्म के बाद किस धर्म के लोगों की संख्या अधिक है? सिख धर्म, मुसलमान धर्म, बौद्ध धर्म या इनमें से कोई नहीं? तो हिंदू धर्म के बाद में सबसे ज्यादा किस धर्म के लोगों की संख्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मुसलमान धर्म के लोग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से पारसी लोग किसके उपासक है? चंद्रमा के, सूर्य के, शक्ति के या पृथ्वी के? तो निम्न में से पारसी लोग किसके उपासक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य के। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा पारसियों का धार्मिक ग्रंथ कौन सा है? ऑप्शन ए दे रखा वेद व पुराण, बी दे रखा रामायण, सी दे रखा जैन अवेस्ता, डी दे रखा बाइबिल। तो पारसियों का धार्मिक ग्रंथ कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जेद अवेस्ता। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा किस धर्म का प्रचार प्रसार राजस्थान में प्राचीन काल में अधिक हुआ है? ऑप्शन ए दे रखा इस्लाम धर्म का, बी दे रखा जैन धर्म का, सी दे रखा वैदिक धर्म का, डी दे रखा उपरोक्त सभी का। तो किस धर्म का प्रचार प्रसार राजस्थान में प्राचीन काल में अधिक हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वैदिक धर्म का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा कौन सा धर्म सनातन धर्म है? इनमें से सनातन धर्म कौन सा है? सिख धर्म, हिंदू धर्म, मानव धर्म या जैन धर्म? तो सनातन धर्म कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हिंदू धर्म। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से राजस्थान में शियाओं का पवित्र स्थल कौन सा है? अजमेर शरीफ, तारागढ़, मेहंदीपुर या इनमें से कोई नहीं। तो शियाओं का पवित्र स्थल कौन सा है राजस्थान में? राइट आंसर हो जाएगा तारागढ़। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान में किस स्थान पर बौद्ध चैत्यालयों के अवशेष मिलते हैं? आमेर, बैराट, सांगानेर या उपरोक्त सभी। तो किस स्थान पर बौद्ध चैत्यालयों के अवशेष मिलते हैं? राइट आंसर हो जाएगा बैराट जयपुर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान के रामानुजाचार्य किस धर्म के अनुयायी थे? वैष्णव धर्म के, अद्वैतवाद के, द्वैतवाद के या इनमें से किसी के भी नहीं। तो रामानुजाचार्य थे वे किस धर्म के अनुयायी थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वैष्णव धर्म के। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? बाइबिल, कुरान, वेद या इनमें से कोई नहीं। तो इस्लाम धर्म है उसका पवित्र ग्रंथ कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कुरान। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किसको भागवत मत कहते हैं? निम्बारक को, जैन धर्म को, वैष्णव मत को या वल्लभ को? तो इनमें से भागवत मत किसे कहते हैं?
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वैष्णव मत को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ सिख धर्म का है? आदि ग्रंथ, गुरु ग्रंथ साहिब, गुरुद्वारा या अमरवाणी। तो इनमें से सिख धर्म का ग्रंथ कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों सिख धर्म का ग्रंथ है गुरु ग्रंथ साहिब। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के किस जिले में ईसाई धर्मावलंबियों की संख्या सबसे अधिक है? पाली में, जयपुर में, अजमेर में या कोटा में? तो राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, फारसी धर्म के लोग निम्न में से किस देवता की पूजा करते हैं? फारसी धर्म के लोग होते हैं वे किस देवता की पूजा करते हैं? विष्णु की, सूर्य तथा अग्नि की, इंद्र की या वरुण की? तो किस देवता की पूजा करते हैं फारसी धर्म के लोग? राइट आंसर हो जाएगा सूर्य तथा अग्नि की। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान के किन जिलों में बौद्ध अनुयायियों का संकेंद्रण अधिक है? भरतपुर, दौसा, अजमेर व जयपुर, सी दे रखा भीलवाड़ा व कोटा, डी दे रखा अलवर व भरतपुर। तो किन जिलों में बौद्ध अनुयायियों का संकेंद्रण अधिक है? राइट आंसर बताइए क्या होगा। तो दोस्तों अजमेर व जयपुर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से राजस्थान में किस जिले में दरगाह शरीफ है? जयपुर में, नागौर में, अजमेर में या कोटा में? तो राजस्थान में किस जिले में दरगाह शरीफ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा फटाफट से कमेंट करके बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। और जिसको भी इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ लिंक दे रखा है, आप वहां से इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.